जब भी केंद्र सरकार की बैठक होती है, बहुत से अहम फैसले जो है वो लिए जाते हैं। अब किराएदारों के लिए यानी कि जो मकान मालिक है और किराएदार हैं, उनके लिए केंद्र सरकार का एक नया ऑर्डर जो है वो आया है। एक नया कानून जो है वो बनाया गया है, जिसमें मकान मालिक, किराएदार और बिल्डर सबका ख्याल जो है वो रखा गया है। मॉडल टेनेंसी एक्ट जो है वो अब लागू होने वाला है, जिसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो किराएदारों के लिए रहेंगे और कुछ इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो मकान मालिकों के लिए रहेंगे कि किस हिसाब से किराएदार के लिए एक शेड्यूल प्लान करना है और किराएदार के क्या अहम रोल रहेंगे जब वो किसी के घर पे किराए पे रहता है। तो केंद्र सरकार ने टेनेंसी मॉडल टेनेंसी एक्ट जो है वो लागू किया था। ये प्लान जो है एक्ट शुरू किया था और अब ये जल्द ही जो है लागू होने वाला है। ईज़ ऑफ़ लिविंग पर ध्यान देते हुए केंद्र सरकार ने मॉडल टेनेंसी एक्ट को जो है मंजूरी दे दी गई है। आइए जानते हैं कि किराएदार कानून में किसके लिए क्या है। सबसे पहले अगर मैं शुरुआत करूँगी तो किराएदारों के लिए क्या कानून मॉडल टेनेंसी एक्ट में लाए गए हैं, वो पहला ये रहेगा कि सिक्योरिटी डिपॉजिट दो महीने के किराए से ज़्यादा नहीं, यानी कि जो आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट कराना पड़ता है वो आपको दो महीने के किराए से ज़्यादा जो है वो नहीं देना है। कमर्शियल प्रॉपर्टी पर सिक्योरिटी डिपॉजिट छः महीने के किराए से ज़्यादा नहीं, जो आपका छः महीने का किराया होता है उससे ज़्यादा आप कमर्शियल डिपॉजिट जो है वो भी नहीं करा सकते। जो मैं आपको बता रही हूँ ये किराएदारों के लिए, यानी कि वो लोग जो किसी के घर पर रेंट पर रहने जाते हैं। मकान मालिक को किराया बढ़ाने के लिए तीन महीने पहले ही नोटिस देना पड़ेगा जो उनके वहाँ पर रेंट पर रह रहे हैं। अगर किसी ने अपने घर का किराया बढ़ाने के लिए सोचा है, जो स्पेस, जो पोर्शन उन्होंने लोगों को रेंट पर दिया है, उनको तीन महीने पहले ही ऑर्डर निकालना पड़ेगा, तीन महीने पहले इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि अब किराया जो है बढ़ने वाला है। मकान मालिक को घर के मुआयने के लिए आने से 24 घंटे पहले ही जो है वो इन्फॉर्म करना पड़ेगा, नोटिस देना पड़ेगा। यानी कि जब अगर मकान मालिक जो है वो अलग रहते हैं और अपनी किसी बिल्डिंग में लोगों को रेंट पे दिया है, उनको उस बिल्डिंग का जब दौरा करने आना है, जब उस बिल्डिंग के लिए मुआयना करने जो आना है, उनको 24 घंटे पहले ही इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि इस समय पर जो है हम लोग घर पर मुआयना करने आएँगे। मकान के मरम्मत के लिए 24 घंटे पहले किराएदार को बताना होगा, यानी कि अगर घर की कोई रेनोवेशन करानी है, कुछ मरम्मत करवानी है तो 24 घंटे पहले ही इन्फॉर्म करना पड़ेगा। मकान छोड़ने के लिए के एक महीने के अंदर मकान मालिक को सिक्योरिटी डिपॉजिट मनी वापस करानी होगी। जो मैंने आपको पहले बताया कि दो महीने से ज़्यादा, दो महीने के रेंट से ज़्यादा सिक्योरिटी डिपॉजिट आप नहीं करा सकते हैं, तो वो सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो जो रेंट होल्डर है, जो रेंट पे रह रहा है, उसे वापस करना पड़ेगा। मकान छोड़ने के एक महीने के अंदर अंदर ये सिक्योरिटी डिपॉजिट उनको वापस करना पड़ेगा। ये मॉडल टेनेंसी एक्ट जो निकाला गया है, उसके तहत कुछ किराएदारों के लिए ये इंस्ट्रक्शंस थे और जो चेंजेस मकान मालिकों के लिए आएँगे, मैं वो भी आपको बता दूँ कि मकान मालिकों के लिए कुछ खास बातें रहेंगी। नए कानून में प्रावधान है कि रेंट एग्रीमेंट ख़त्म होने पर किराएदार को मकान खाली करना ही होगा। ऐसे नहीं करने की स्थिति में मकान मालिक अगले दो महीने तक आपसे दो गुना किराया यानी कि दो गुना रेंट जो है वो वसूल कर सकते हैं। दो गुना किराया जो है वो लेने के हकदार रहेंगे और दो महीने के बाद मकान मालिक को चार गुना किराया वसूलने का भी अधिकार बिल्कुल रहेगा। और जो दूसरा ध्यान में रखना है, जो दूसरा कानून है, उस मॉडल टेनेंसी कानून मॉडल टेनेंसी एक्ट के द्वारा जो है कानून के मुताबिक किराएदार प्रॉपर्टी से नुकसान नहीं पहुंचा सकते, यानी कि जो किसी की प्रॉपर्टी है जहां पर आप रेंट पे रह रहे हैं, आप उस जगह को बिल्कुल भी नुकसान जो है वो नहीं पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा वे किराए के घर में कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं, यानी कि अगर आप कहीं पर रेंट पे रह रहे हैं, आप बिना मकान मालिक की मंजूरी के अलावा आप खुद से कोई चेंजेस जो है वो नहीं कर सकते हैं। आपको बाकायदा इसके लिए इंफॉर्मेशन और मंजूरी जो है वो ज़रूर चाहिए होगी। और जो लास्ट रहेगा वो ये रहेगा, अगर मकान मालिक घर में कोई रेनोवेशन का काम करता है तो वह ज़्यादा किराया लेने के लिए अधिकारी होंगे, यानी कि अगर रेनोवेशन होती है, पहले से कुछ ज़्यादा फैसिलिटी जो है वो वहाँ दी जाती है, तो आपसे डबल किराया जो है वो भी वसूला जा सकता है, उनके मन मुताबिक जो है वो वसूला जा सकता है, इसमें कोई रोक जो है वो नहीं होगी। इस पर फैसला लेने के लिए मकान मालिक जो है उन पर ही ये निर्भर रहेंगे, मकान मालिक ही इसका ऑर्डर जो है वो निकालेंगे। हालांकि कानून में ये भी साफ़ कर दिया है कि किराया बढ़ाने से पहले किराएदार से बातचीत जो है वो भी बहुत ज़रूरी है, यानी कि उन्हें इन्फॉर्म करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बहुत सी कन्फ्यूजन्स हमेशा रहती थी, लेकिन अब जो मॉडल टेनेंसी एक्ट केंद्र सरकार सरकार द्वारा बनाया गया था, अब उसे अप्रूव कर दिया गया है। अब ये हर प्रदेश में जो है ये लागू होगा, किसी पर्टिकुलर स्टेट यूटी के लिए नहीं होगा, बल्कि हर राज्य के लिए ये ऑर्डर जो है वो निकाला गया है। ये इसमें कुछ जानकारी जो है वो किराएदारों के लिए भी है और कुछ जो है मकान मालिकों के लिए भी है। जैसे आप किसी के घर में रहते हैं, वहाँ पे बिना मकान मालिक के इंफॉर्मेशन, उसके बिना मंजूरी के अलावा जो है आप वहाँ पर चेंजेस बिल्कुल नहीं करा सकते। ये जो एक्ट निकाला गया है, बाकायदा मैंने आपको बताया है कि किस व्यक्ति के लिए कौन से रूल्स जो हैं वो रहेंगे और केंद्र सरकार ने इसको बिल्कुल अप्रूव कर दिया है ताकि किसी भी तरह की कन्फ्यूजन जो है वो क्रिएट ना हो। अब आज जो है एक और अहम बैठक जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू होगी केंद्र सरकार की और हमारे प्राइम मिनिस्टर भी उसमें शामिल रहेंगे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। तो उसमें भी कुछ ज़रूरी बातों पे ज़रूर बात होगी, कुछ ज़रूरी बातों पे चर्चा जो है वो की जाएगी। तो इसके बाद क्या नए चेंजेस आएंगे हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। बाकी ऐसी तमाम अपडेट्स के जुड़े रहे बाहू एक्सप्रेस के साथ।